Hello my dear student, welcome back to my YouTube channel Subhash study centre. जितने भी मेरे प्यारे बच्चे कक्षा 10 के विद्यार्थी 2025 बोर्ड परीक्षा में 70 में 70 का स्कोर करना चाहते हैं सामाजिक विज्ञान विषय के पेपर में, तो आप इस मॉडल पेपर को ज़रूर तैयार कर लीजिएगा। 100% मेरे प्यारे बच्चों इस मॉडल पेपर से आपकी बोर्ड परीक्षा में प्रश्न जरूर आएंगे। मेरे प्यारे बच्चों सामाजिक विज्ञान का मॉडल पेपर है। इस मॉडल पेपर के सभी प्रश्नों को आप लोग तैयार कर लेंगे और 825 ईजेड कोड का मॉडल पेपर है। तो चलिए मेरे प्यारे बच्चों इस मॉडल पेपर की ओर बढ़ते हैं। आप सभी लोग वीडियो को शेयर जरूर कर देना। समय आपको 3 घंटे 15 मिनट का मिलेगा बोर्ड परीक्षा में। पेपर का पूर्णांक कितना रहेगा? 70 अंकों का रहेगा। मेरे प्यारे बच्चों प्रारंभ के 15 मिनट आपको मिलेंगे प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए, यानी 3 घंटे का समय आपके पास रहेगा पेपर को हल करने के लिए और 15 मिनट का समय आपके पास रहेगा पेपर को पढ़ने के लिए। मेरे प्यारे बच्चों इस प्रश्न पत्र के दो खंड हैं, खंड आ तथा खंड बा। खंड आ में एक अंक के 20 बहुविकल्पी प्रश्न दिए गए हैं और जिनका उत्तर आपको कहाँ पर फिल करना है, ओ एम आर उत्तर पत्रक पर भरना है। मेरे प्यारे बच्चों खंड आ के प्रत्येक प्रश्न का निर्देश पढ़कर केवल प्रदत्त ओ एम आर उत्तर पत्रक पर ही उत्तर दें। ओ एम आर उत्तर पत्रक पर उत्तर देने के पश्चात उसे नहीं काटें तथा इरेजर अथवा वाइटनर का प्रयोग भी ना करें। मान लीजिए यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, ओ एम आर सीट में 4 ऑप्शन होंगे, ए बी सी और डी। सही ऑप्शन है ए और गलती से आपने डी वाले गोले को काला कर दिया। अब ना तो आप इसको काट सकते हैं, ना ही इरेजर से साफ कर सकते हैं, ना ही इसमें वाइटनर लगाना है, कुछ नहीं करना, जो हो गया सो हो गया। इसलिए आप जब भी गोले भरेंगे बिल्कुल जब तक कंफर्म ना हो जाए आपको तब तक आप गोलों को काला मत करिएगा, क्योंकि एक बार आपसे गलती होगी तो सुधार नहीं हो सकता। अगला है यहाँ पर निर्देश, प्रश्न के अंक उसके सम्मुख अंकित हैं। कौन सा प्रश्न कितने अंक का है इसका भी वर्णन किया गया है। खंड बा में 50 अंक के वर्णनात्मक प्रश्न हैं। इस खंड में वर्णनात्मक फर्स्ट टाइप के, वर्णनात्मक सेकंड टाइप, यहाँ पर सेकंड होगा मेरे प्यारे बच्चों, तथा मानचित्र से भी संबंधित दो प्रश्न दिए गए हैं। खंड बा में सभी प्रश्नों के उत्तर एक साथ ही आपको करना होगा। प्रथम प्रश्न से आरंभ कीजिए तथा अंतिम प्रश्न तक करते जाइए। जो प्रश्न ना आता हो उस पर आपको समय नष्ट बिल्कुल भी नहीं करना है। जिस प्रश्न का उत्तर आपको नहीं पता है उस प्रश्न के पीछे आप ना पड़ें, बल्कि जिस प्रश्न का उत्तर आपको अच्छे से पता है सबसे पहले आप उसको सॉल्व करें। दिए गए मानचित्रों को उत्तर पुस्तिका के साथ मजबूती से संलग्न करना आवश्यक है। दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए मानचित्र कार्य के स्थान पर अलग से प्रश्न संख्या नौ ए तथा नौ बी लिखने के लिए दिए गए हैं। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर खंड आ बहुविकल्पी प्रश्नों से संबंधित है। यहाँ पर निर्देश दिए गए हैं। चलिए निर्देश क्या है यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे। नीचे दिए गए प्रश्नों के प्रत्येक प्रश्न के चार विकल्प दिए गए हैं। सही विकल्प चुनकर उसे ओ एम आर उत्तर पत्रक पर चिन्हित करें। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर पहला प्रश्न है, वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ऑटो वान बिस्मार्क का संबंध किस देश से था? ये सभी प्रश्न आपको तैयार कर लेने हैं। इस मॉडल पेपर के सभी प्रश्नों को आप तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि ये आपकी बोर्ड परीक्षा में हंड्रेड परसेंट आएंगे। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर पहला प्रश्न क्या है कि ऑटो वान बिस्मार्क का संबंध किस देश से था? तो दिए गए विकल्पों में से राइट आंसर क्या होगा? मेरे प्यारे बच्चों, ऑटो वान बिस्मार्क का संबंध किस देश से था? ऑटो वान बिस्मार्क का संबंध था जर्मनी देश से। जर्मनी के एकीकरण में यदि किसी ने प्रमुख भूमिका निभाई थी तो वह था ऑटो वान बिस्मार्क। दूसरा प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों, नेपोलियन बोनापार्ट की पराजय कब हुई थी? तो दिए गए विकल्पों में से किस वर्ष नेपोलियन बोनापार्ट की पराजय हुई थी? इसका उत्तर हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों सन 1815 ईस्वी में नेपोलियन बोनापार्ट की पराजय हुई थी। Option B is the right answer. प्रश्न आगे है यहाँ पर प्रश्न संख्या तीन। मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी लोग ध्यान देंगे, प्रश्न संख्या तीन क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा संघीय सूची का विषय है? यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं, आपको बताना है कि कौन सा संघीय सूची का विषय है। इसका उत्तर होगा मेरे प्यारे बच्चों डी वाला ऑप्शन, रक्षा जो है यह संघीय सूची का विषय है। प्रश्न अगला है, ब्रेटन वुड्स नामक संस्था निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? तो इसका उत्तर क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों? इसका उत्तर हो जाएगा अमेरिका। ब्रेटन वुड्स नामक संस्था जो है यह कहाँ पर स्थित है? अमेरिका में स्थित है। प्रश्न अगला है मेरे प्यारे बच्चों, स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, यह किसका कथन है? तो स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, बहुत ही प्रसिद्ध कथन है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यह कथन किसका है? बाल गंगाधर तिलक जी का। बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या यहाँ पर छः है, भारत में मताधिकार यानी वोट डालने का अधिकार कब से प्राप्त हो जाता है? वोट डालने का अधिकार भारत में प्राप्त होता है जब कोई युवक या युवती 18 वर्ष का हो जाता है तो वह अपना वोट डाल सकता है, यानी मत डालने का अधिकार उसे मिल जाता है। प्रश्न अगला है, वेरी इंपॉर्टेंट मेरे प्यारे बच्चों, लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था की व्यवस्थाओं से यानी अन्य व्यवस्थाओं से अच्छी है, यहाँ पर अन्य होगा, क्योंकि यह सभी नागरिकों में समानता को बढ़ावा देती है, यह विकल्प भी सही है। दूसरा है व्यक्ति की गरिमा को बढ़ावा देती है, यह विकल्प भी सही है। यानी यहाँ पर उत्तर क्या होगा? विकल्प ए और बी दोनों, यहाँ पर ये वाला हो जाएगा राइट आंसर। प्रश्न संख्या आठ है मेरे प्यारे बच्चों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना मेरे प्यारे बच्चों कब हुई थी? इसका उत्तर हो जाएगा सन 1885 ईस्वी में। इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? सन 1885 ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न है, भारत में अवशिष्ट शक्तियां किसको प्राप्त हैं? तो भारत में मेरे प्यारे बच्चों अवशिष्ट शक्तियां किसको प्राप्त हैं, इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, भारत में अवशिष्ट शक्तियां संघ को प्राप्त हैं। प्रश्न अगला है, भारतीय संविधान कब लागू हुआ? तो आप सभी जानते हैं 15 अगस्त 1947 ईस्वी को हमारा देश आज़ाद हुआ था और 26 जनवरी 1950 ईस्वी को हमारा भारतीय संविधान लागू हो गया था। तभी से हम प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। किस दिवस के रूप में? गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। भारतीय संविधान कब लागू हुआ? 26 जनवरी 1950 ईस्वी को। मेरे प्यारे बच्चों प्रश्न संख्या यहाँ पर 11 है, निम्नलिखित में से किस राज्य में लाल मिट्टियाँ पाई जाती हैं? तो किस राज्य में लाल मिट्टियाँ पाई जाती हैं, इसका उत्तर क्या होगा?
इसका जो है उत्तर क्या होगा? दिए गए विकल्पों में से उत्तर प्रदेश राज्य में लाल मिट्टियां पाई जाती हैं। प्रश्न अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन गैर परंपरागत संसाधन है? तो यहाँ पर मेरे प्यारे बच्चों आप ध्यान देंगे, यह जो प्रश्न है वेरी इंपॉर्टेंट है और इस प्रश्न के जरिए मैं आपको एक और जानकारी देना चाहूँगा कि कौन सा संसाधन गैर परंपरागत है। गैर परंपरागत है, इसका उत्तर क्या होगा? इसका उत्तर हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों पवन ऊर्जा। कैसा संसाधन है? गैर परंपरागत संसाधन। गैर परंपरागत संसाधन वह संसाधन होते हैं जो समाप्त नहीं होते और परंपरागत संसाधन वह होते हैं जिनका एक बार प्रयोग करने के बाद वह समाप्त हो जाते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य बॉक्साइट का प्रमुख उत्पादक है? तो यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे, इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? उड़ीसा राज्य। कौन सा? उड़ीसा राज्य बॉक्साइट का प्रमुख उत्पादक राज्य है। प्रश्न अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा धात्विक खनिज है? तो यहाँ पर उत्तर क्या हो जाएगा? मैग्नीज कैसा खनिज है? धात्विक खनिज है। धात्विक खनिज वह होते हैं जिसमें धातु की मात्रा पाई जाती है। प्रश्न अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा जैव संसाधन है? तो जैव संसाधन किसे कहते हैं? जैव संसाधन जीवित अवस्था में होते हैं और जो अजैव संसाधन होते हैं वह निर्जीव अवस्था में होते हैं। तो मत्स्य उद्योग यानी मछली पालन, मछली किस अवस्था में होती है? जीवित होती है। तो जैव संसाधन के अंतर्गत आएगा दिए गए विकल्पों में से मत्स्य उद्योग। बाकी चट्टाने, लोहा, तांबा ये सभी अजैव संसाधन हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे अधिक प्रतिशत कृषि भूमि पर होती है? तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर आपको कमेंट करके बताना है। विकल्प यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे मिजोरम और मणिपुर, तथा यहाँ पर अगला विकल्प है केरल और पंजाब। आपको बताना क्या है कि दिए गए विकल्पों में से किस राज्य में सबसे अधिक प्रतिशत कृषि भूमि पर खेती होती है। अगला प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा भौगोलिक क्षेत्र का प्रतिशत राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन द्वारा निर्धारित किया गया? इसका उत्तर हो जाएगा तैंतीस प्रतिशत। मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर आप देखेंगे अगला प्रश्न, मानव विकास की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा देश भारत से क्या है बेहतर स्थिति में है? तो दिए गए विकल्पों में से राइट आंसर क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों?
इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा श्रीलंका। यहाँ पर दूसरा वाला विकल्प सही है कि दिए गए विकल्पों में से यानी मानव विकास की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा देश भारत से भी बेहतर स्थिति में है? उत्तर हो जाएगा श्रीलंका। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आती है? मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत क्या आता है? बर्तन बनाना, खनन या सिलाई या भवन। इसका मेरे प्यारे बच्चों उत्तर क्या हो जाएगा? खनन करना प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है। प्रश्न संख्या 20 है, उपभोक्ता। आप लोग ध्यान देंगे, उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम कब बना था? वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों, और इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा कि उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम सन 1986, यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा 1986 में बना था, जो कि विकल्प मिसप्रिंट हो गया है। आप लोग याद रखिएगा सन 1986 में ईस्वी में उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम बना था। अब बारी आती है वर्णनात्मक जो फर्स्ट टाइप के प्रश्न आएंगे, जिनका उत्तर आपको लगभग कितने शब्दों में देना है? 80 शब्दों में देना है। इन सभी प्रश्नों को आप लोग तैयार कर लीजिएगा। प्रत्येक प्रश्न मेरे प्यारे बच्चों 4 नंबर का होगा। पहला है प्रश्न यहाँ पर, फ्रांस की क्रांति के मुख्य कारण क्या थे? वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये सभी, आप लोग जरूर तैयार कर लेना 2025 की बोर्ड परीक्षा के लिए। तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे अथवा में भी प्रश्न है, नमक सत्याग्रह से आप क्या समझते हैं? प्रश्न संख्या 2 है, किस प्रकार से लैंगिक भिन्नता ने राजनीति को प्रभावित किया, संक्षेप में लिखिए। अगला प्रश्न है अथवा में, सत्ता की साझेदारी लोकतंत्र की आत्मा है, इस कथन की विवेचना कीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न संख्या 3 है मेरे प्यारे बच्चों, खनिज के संरक्षण की विवेचना कीजिए। अथवा में प्रश्न है, भारतीय अर्थव्यवस्था में वैश्वीकरण के महत्व की विवेचना कीजिए। प्रश्न संख्या 4 है, झूम कृषि की विशेषताओं की विवेचना कीजिए। अथवा में प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों, उपभोक्ताओं के शोषण के किन्हीं 4 कारणों, यहाँ पर कारणों होगा, कारणों की समीक्षा कीजिए। मेरे प्यारे बच्चों, जो वर्णनात्मक सेकंड टाइप के प्रश्न होंगे, जिनका उत्तर आपको लगभग कितने शब्दों में, 150 शब्दों में देना होगा। प्रत्येक प्रश्न पूछा जाएगा 6 नंबर का। तो यहाँ पर मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है, सविनय अवज्ञा आंदोलन से आप क्या समझते हैं? इस आंदोलन की सीमाओं पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। मेरे प्यारे बच्चों, आप देख रहे हैं अथवा में जो प्रश्न है वेरी इंपॉर्टेंट है। कह रहा है भारतीय अर्थव्यवस्था पर वैश्विक महामंदी के किन्हीं चार परिणामों का उल्लेख कीजिए। मेरे प्यारे बच्चों, इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे अगला प्रश्न, भारतीय संघ अर्ध संघ है, संघीय ढांचा है, इसकी पुष्टि में किन्हीं दो कारकों का उल्लेख कीजिए अथवा लोकतांत्रिक सुधार से आप क्या समझते हैं, इसके लिए उठाए जा सकने वाले किन्हीं दो कदमों का उल्लेख कीजिए। मेरे प्यारे बच्चों, प्रश्न संख्या सात है, मृदा अपरदन का क्या अभिप्राय है और इस समस्या के समाधान हेतु कोई चार उपाय सुझाइए। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों, आप लोग जरूर तैयार कर लेना। अथवा में प्रश्न है यहाँ पर, संसाधन नियोजन की आवश्यकता क्यों है, भारत में संसाधन नियोजन हेतु कोई चार उपाय सुझाइए। प्रश्न संख्या आठ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है मेरे प्यारे बच्चों, कह रहा है विकास की अवधारणा क्या है, सामान्यतः इसमें किन घटकों को सम्मिलित किया जाता है। अथवा में प्रश्न है तृतीय क्षेत्र क्या है, इसकी विशेषताओं की समीक्षा कीजिए। इसके बाद आप देखेंगे मानचित्र से संबंधित प्रश्न, यहाँ पर निर्देश है प्रश्न संख्या नौ ए तथा नौ बी मानचित्र से संबंधित है। नौ ए के अंतर्गत आप देख रहे हैं भारत के रेखा मानचित्र में यहाँ पर चिन्ह बना है, जिस चिन्ह के द्वारा आपको नाम और दर्शाना है, नाम सहित दर्शाना है। एक नंबर का एक प्रश्न होगा। तो यहाँ पर इस तरह के प्रश्न आप देख सकते हैं पूछे जाएंगे। वह स्थान जहाँ सितंबर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ, वह स्थान जहाँ जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, वह स्थान जहाँ से महात्मा गांधी ने नमक कानून तोड़ा, गुजरात का वह स्थान जहाँ किसानों ने सत्याग्रह आंदोलन किया था, और वह स्थान जहाँ उन्नीस सौ उनतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। मेरे प्यारे बच्चों, नौ बी जो कि इस प्रकार से प्रश्न है, दिए गए भारत के मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाइए। उत्तर भारत की एक नदी यहाँ पर चिन्ह बना होगा, एक ताप विद्युत केंद्र यहाँ पर भी चिन्ह होगा, भारत के पूर्वी तट का एक समुद्री पत्तन यानी बंदरगाह, और चाय उत्पादक कोई एक क्षेत्र, छत्तीसगढ़ की राजधानी नगर। तो मेरे प्यारे बच्चों, इसी पैटर्न पर आधारित होगा आपकी बोर्ड परीक्षा 2025 का सामाजिक विज्ञान विषय का पेपर। आप इस मॉडल पेपर के सभी प्रश्नों को तैयार कर लेना। सत्तर में सत्तर यदि आप लाना चाहते हैं, और वीडियो को शेयर कर देना, लाइक कर देना। जय हिंद।